हमारे चैनल में स्वागत है। और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं, देखिए यहाँ पे सब्सक्राइब का लाल बटन है और बेल आइकन में प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नई वीडियो की सूचना मिलती रहे। आज का जो स्टॉक है, जो कंपनी है Reliance industries लिमिटेड, उसके बारे में मोटा मोटा बात करेंगे, क्या कर सकते हैं, मोटा भाई की कंपनी है। चलिए हम पहले कुछ कमेंट्स ले लेते हैं, थोड़े से कुछ उनका उत्तर दे देता हूँ। निमिषा जी ने पूछा है, क्या इस शेयर दो रुपये पचहत्तर पैसे पे होल्ड करना चाहिए और कितने टाइम तक होल्ड करना चाहिए? तो urja global के बारे में पूछा है तो निमिषा जी मैंने बताया urja global में सारी पूरी अपनी जो मेरा जो ओपिनियन था मैंने रखा था, और संभवतः मैं इस स्टॉक पे बिल्कुल भी बुलिश नहीं था क्योंकि कर्जा भी काफ़ी ज़्यादा था और उस समय मुझे जिस साथ मैं जिस समय मैंने इनको रिव्यू दिया था इस कंपनी का, तो मुझे नहीं लगता कि उस समय इनके कुछ रिजल्ट्स या फंडामेंटल्स मैंने चेक किए होंगे। अभी फिर से मैं रिव्यू दूंगा, थोड़ा रिजल्ट्स आने दीजिए, नेक्स्ट क्यू फोर के भी सारे stocks के दूंगा। तो इसमें अपनी सूझबूझ के हिसाब से अगर आपने ले रखे हैं तो रखिएगा, अगर प्रॉफिट मिल रहा है तो कोशिश करिएगा कुछ stocks देखिए, ये ऐसा मैं भी नहीं कह रहा कि कोई कंपनी छोटी हो या बड़ी हो रिटर्न नहीं दे सकती। डिपेंड है कि उसका बिजनेस मॉडल कैसा है, उसका मैनेजमेंट कैसा है, उस पर कर्जा कैसा है। तो निर्भरता है कि आप अगर चाहते हैं कि हो सकता है आशान्वित है कि चलो हम छोटे स्टॉक में भी कभी-कभी मल्टी बैगर हो जाएं भविष्य में दस पंद्रह साल या जो भी पाँच साल या जो भी आपने सोचा हो, तो छोटी अमाउंट को ले, पे लेके बने रहें, हज़ार दो हज़ार शेयर, दो ढाई हज़ार शेयर्स है ना, इससे ज़्यादा बड़ी अमाउंट डालने की लाखों में ज़रूरत नहीं है। अगर आपका मल्टी बैगर बनना ही होगा तो यही बन जाएंगे, अदरवाइज़ छोटे ऐसे urja global या फिर सांवरिया कंज्यूमर है, इस प्रकार के जिन, जिन जिनकी स्थिति अभी ख़राब है फ़िलहाल, मैं मोस्टली उन पे बुलिश नहीं हूँ। और मैं अभी आपको क्या कहूँ, अपनी सूझबूझ के हिसाब से आप करिएगा। और देखिए दूसरा कमेंट लेता हूँ, स्वीटी क्रिएशंस थ्री पे इन्होंने लिखा and please review the market every seven eight year big, मतलब इनका कहना है कि सात आठ वर्षों में हमेशा मार्केट बिग फॉल मतलब गिरती है। तो मैं जानना चाहता हूँ कि नेक्स्ट टाइम आप कब गिर रही है और उस पर मैं इन्वेस्ट करना चाहता हूँ। तो बड़े स्मार्ट हैं आप, अगर आप चाहते हैं कि पैसा लेके बैठें और जब मार्केट गिर जाए तो आप पूरा पैसा झोंक दें। भाई ये तो कोई भी नहीं बता सकता कि मार्केट कब टूट जाएगी, नहीं तो लोग सभी लोगों का अगर मालूम पड़ जाए तो पैसा लेके बैठे और सब रईस हो जाएं एक साथ ही, ऐसी बात नहीं है। देखिए टेक्निकल लेवल पे अगर हम देखते हैं कि हाँ एक साइकिल होता है, एक प्रकार से कोई ऐसी बहुत बड़ी दुर्घटना बाहर फॉरेन में या कोई ऐसा ज़लज़ला आ जाए तो हो सकता है कि इन भारतीय बाज़ारों पे इफेक्ट बहुत ज़्यादा पड़ता था पहले भी, कि फॉरेनर्स अपना फॉरेन जो इंस्टीट्यूशंस थे वो अपना पैसा पूरा निकाल लेते थे, तो इस वजह से हमारी मार्केट पे बहुत बुरा असर पड़ता था और गिर जाती थी। अब क्या हो गई, चीज़ें ख़त्म हो गई, कुछ नियम और शर्तें भी लगा दी गई हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से कि एक साथ आप पूरी तरीके से एक ही दिन में या जैसे कुछ कुछ पर्टिकुलर टाइम में आप पूरा पैसा नहीं निकाल सकते। उन सब बातों को ध्यान में रखते हुए और जो इंडिया के जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं वो भी बहुत जागरूक हो गए हैं और इतनी जल्दी वो भी अपना विश्वास खोते नहीं मार्केट में और वो बने रहते हैं। तो इस हिसाब से बहुत ज़्यादा टूटने के मुझे आसार नज़र नहीं आते। फिर भी मार्केट है, कभी भी क्रैश हो भी सकती है।
लेकिन हमें आशान्वित रहना चाहिए। लेकिन जो लंबे समय के निवेशक हैं, जिनका व्यू है पाँच से दस साल, पंद्रह साल, बीस साल, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जो एसआईपी कर रहे हैं उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जहाँ मार्केट टूटेगी उसको बाउंस बैक भी कर जाएगी। सेंसेक्स हमारा देखिए हर साल पंद्रह सोलह परसेंट के आसपास का रिटर्न देता ही है, देता है। तो आप देख लीजिए, हिस्ट्री देख लीजिए, दस पंद्रह सालों का अगर आप चार्ट देखेंगे सेंसेक्स का, आप देख लीजिए वेबसाइट पर मनी कंट्रोल की, तो देखिए हर साल उसका रिटर्न पंद्रह के आसपास है। तो कहाँ उसने ऐसा कुछ हुआ। एनीवेज, हम बढ़ते हैं नेक्स्ट कमेंट्स की तरफ। और इन्होंने पूछा sir after fifteen year rate will पंद्रह सौ, इनका ये कह रहे हैं कि I D F C first bank में पंद्रह सालों में पंद्रह सौ के आसपास का इसका बिल्कुल हो भी सकता है। इसलिए हो सकता है कि पंद्रह साल बहुत बड़ा समय है और बैंक तो हमेशा चलती रहेंगी, क्योंकि बैंकों पे ही पूरा हमारा ग्रोथ निर्भर है, पैसा लेना देना, लोन लेना, ये सब है ना। और I D F C bank bank का फर्स्ट बैंक का जो मैनेजमेंट है मुझे तो अभी अच्छा लग रहा है। हालांकि मैंने जब वीडियो बनाया था तो लोगों ने ये पूछा था, इस कमेंट पे बनाया था कि एच डी एफ सी जैसा क्या रिटर्न दे देगा, तो उन्होंने शॉर्ट टाइम में, मैंने बुलिश नहीं था, मैंने कहा कि शॉर्ट टाइम में एच डी एफ सी जैसा तो नहीं दे पाएगा, पर लंबे समय में जिस प्रकार से अभी मैंने फिलहाल इनकी ब्रांचेस देखनी शुरू की, ए टी एम्स देखने शुरू किए, तो हो सकता है कि कंपनी धीरे धीरे ग्रोथ कर रही है, इनके सेल्स ग्रोथ, इनका जो है प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट, इनका एन पी ए कम रहेगा, तो आगे भविष्य में अच्छी कंपनी रिटर्न दे सकती है, नो डाउट। नेक्स्ट कमेंट लेते हैं, निक बिस्टाब हैं, पॉलीकैब आज ही मैंने 632 पर सिर्फ सात शेयर्स लिए जो कि छः सौ सैंतीस पर क्लोज हुई। अभी भी लेता रहूं, ले लूं या नीचे का वेट करूं? फ्रेंड्स, अगर आप लंबे समय के लिए लिए रहे हैं, शॉर्ट टर्म के बारे में मत सोचिए, अगर लंबे समय के लिए आप अगर ले रहे हैं, अगर आपने पूरा वीडियो देखा होगा तो मैंने इसमें बताया वो भाई पाँच से दस, हाँ, जैसे कि मैंने हैवेल्स का रिटर्न दिखाया था कि कितने हज़ार परसेंट का रिटर्न दिया था उसने दस सालों में। तो होता क्या है कि कभी-कभी कंपनियां एक दो साल में नहीं करती, लेकिन तीसरे साल हो सकता है ज़बरदस्त भागना शुरू कर दे, है ना। तो इस प्रकार से पॉलीकैब अभी लिस्टेड, हाल ही में लिस्टेड हुई कंपनी मैंने बनाया वीडियो में, तो इसमें मैंने बोला है कि हो सकता है कि साल भर में भी आपका पैसा डबल हो जाए, हो सकता है कि कई साल भी लग जाए। तो इस प्रकार से, लेकिन कंपनी अच्छी है, प्रोडक्ट्स अच्छे हैं, तो लेते रहिए। अगर आप थोड़े-थोड़े ले रहे हैं तो अगर डाउन, अगर नीचे मिलता है नीचे के लेवल पे तो और लेते रहिए, मैं तो यही चाहूँगा। और चलिए, आ, मतलब मैं नहीं, <laughs> आप चाहें, और मेरा तो ये सुझाव है जो मैंने वीडियो में अपना ओपिनियन दिया ही होगा। और नेक्स्ट आपका कमेंट बहुत सारे आपने पेस्ट कर दिए हैं same. What about the Motherson Sumi? Motherson Sumi का देखिए यहाँ पे मैंने बताया है कि एक अच्छी ऑटो कंपोनेंट्स, ऑटो एंसिलरीज से रिलेटेड कंपनी है, और जिस प्रकार से इनके प्रोडक्ट्स हैं, जैसे कि जमुना ऑटो बजाज भी एक अच्छी कंपनी, मिंडा इंडस्ट्री के बारे में मैंने इन सबके वीडियोस बनाए, तो मदरसन सुमी भी अच्छा बोनस भी देती है। तो लंबे समय के निवेशक इसमें चाहें तो थोड़ा-थोड़ा करके लेते रहें, जब भी नीचे के भाव में मिलता रहे, और बने रहिए। What about Motherson Sumi? और आपने सेम रिपीट कर, सर मैंने, मैं थोड़ा कंफ्यूज हूँ। अच्छा ये फ्रेश आपका कमेंट है।
ऑलरेडी मैं एक लाख म्यूचुअल फंड पर इन्वेस्ट कर रहा हूँ ईयर, मतलब एवरी ईयर आप कर रहे हैं टैक्स सेविंग के लिए, that's good. Now should I invest in blue chip for this kind of portfolio, please reply. तो मैंने अच्छा यहाँ पे आपने हमारे इस पोर्टफोलियो वाले स्टॉक पे कमेंट किया है कि बारह stocks mixed multi bagger portfolio. तो दोस्त इसमें मैंने जो है हर तरीके के लोग, लोगों के लिए मैंने ये पोर्टफोलियो बनाया था। एग्जैक्टली मैंने बारह stocks के बारे में बताया, इसमें बीस पच्चीस रुपए के भी हैं, तीस रुपए के भी हैं। मतलब किसी ने मुझसे ये भी पूछा था कि सर सौ रुपए के अंदर के ज़रा बताइए ना, तो हर तरीके के स्मॉल कैप भी है, मिड कैप भी हैं और लार्ज कैप की कंपनी भी है इसमें। तो जो भी आप चाहें इनमें से आप थोड़ा-थोड़ा एक्यूमुलेट करते रहिए, लेकिन बहुत ज़्यादा लंबा पोर्टफोलियो नहीं, नहीं होना चाहिए। जैसे मैंने बारह stocks बताए तो बताने को तो हम बहुत सारा बता सकते हैं अच्छी अच्छी कंपनियों के बारे में, लेकिन जो आपको अच्छा लगे उसमें थोड़ा-थोड़ा बाइंग करते हैं कि for the long term purpose. क्योंकि होता क्या है कि लोगों ने ले लिया और फिर छः महीने बाद वो नीचे आके बैठ गई, छः महीने उठ ही नहीं रही, तो लोग कहेंगे सर हमारा तो पैसा डूब गया। तो ऐसा कभी सोच मत रखिए और हमेशा मैं फिर से कहता हूँ कि आप पूरा पैसा कभी मत इन्वेस्ट करिए, हमेशा तैयार रहिए, मार्केट में कुछ भी हो सकता है। एनीवेज हम आगे बढ़ते हैं और reliance industries की ओर। ये तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा दोस्त, और हम चलते हैं यहाँ पे आजियो डॉट कॉम, ये भी रिलायंस ग्रुप की है online shopping, Reliance Industries Limited. और आज जो अप्रैल 2019 बारह बज के सात मिनट है और बी एस सी पे जो ट्रेड कर रहा है चौदह सौ दस रुपये पच्चीस पैसे पे, बीस रुपये की बढ़त है। फिफ्टी टू वीक लो था नौ सौ छः रुपये और हाई आज ही बनाया है चौदह सौ बारह रुपये चालीस पैसे पे। <clears throat> सॉरी, और एटी टू परसेंट कह रहे हैं बाई it. Market cap है आठ लाख बानवे हज़ार चार सौ छियानवे करोड़ का, कितनी बड़ी कंपनी है, बहुत ज़बरदस्त। ई पी एस है sixty two point four five, P है twenty two point five five का एंड बुक वैल्यू है four sixty three point six seven की, प्राइस टू बुक है three point zero four, industry P है fifteen point five five, deliverable है थर्टी एट पॉइंट ज़ीरो फोर। और वेबसाइट पे एक नज़र कर लेते हैं, हालांकि सभी परिचित हैं reliance industries से, आप सबके पास जियो है। तो जिनका आवर बिजनेसेस एक्सप्लोरेशन, जो इनका प्रोडक्शन है petroleum refining and marketing textile में है, पेट्रोकेमिकल्स के प्रोडक्ट्स हैं जैसे polymers, polyesters, fibre intermediates, aromatics, elastomers, Reliance composites solutions और जियो रिटेल इन्वेस्टर्स में। और अभी जो हमने सुना कि ये कंपनी अभी ऑनलाइन जैसे कि फ्लिपकार्ट, अमेजॉन जैसी हैं, तो ये भी आने वाली है। तो ऑयल एक्सप्लोरेशन फॉर रिफाइनरीज है, मुकेश अंबानी जी कंपनी 1973 से काम कर रही है, छः रुपये का जो इन्होंने डिविडेंड देती है। लेकिन अब आप कहेंगे कि इतनी बड़ी लार्ज कैप कंपनी है और डिविडेंड इसकी इतनी ज़बरदस्त अर्निंग है और डिविडेंड, डिविडेंड सिर्फ देती छः रुपये पर शेयर के हिसाब से। तो दोस्त मैं एक चीज़ क्लियर करना चाहूँगा कि जहाँ तक डिविडेंड जो मिलता है टैक्स फ्री लाभांश कंपनियाँ जो देती हैं अपने निवेशकों को, तो उसको लेके बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न नहीं होना चाहिए।
जो कंपनी अपनी एक्सपेंशन करती है, जो नेट प्रॉफिट आता है उसी में से देती है अपने निवेशकों को। जो लोग, जो कंपनियां थोड़ा सा नाम मात्र का देती हैं तो उनका ये भी एक मोटो हो सकता है कि हम अपनी कंपनी का विस्तार करेंगे और डाइवर्स, जैसे ये डाइवर्सिफाई कंपनी है, अभी देखिए जी टेलीकॉम में भी है, ऑनलाइन सेक्टर में भी है और पेट्रोकेमिकल में भी है, तो इस प्रकार से इनकी डाइवर्सिफाई कंपनी हमेशा अच्छी रहती है। कभी कभी क्या होता है कोई सेक्टर पर्टिकुलर नहीं चलता तो दूसरी कंपनी से उनकी अच्छी इनकम होने लगती है। तो इस प्रकार से शायद इनका कुछ ऐसा मोटो होगा कि हम एक्सपेंशन कर रहे हैं या प्रॉफिट को फिर री इन्वेस्ट करके कंपनी की और ग्रोथ में शामिल कर रहे हैं, तो उस हिसाब से यहाँ पे डिविडेंड रहता है। एनीवेज अपनी इंडस्ट्री में नंबर वन पे है और देखिए गुड क्वालिटी कंपनी है, जैसा कि इनका मैनेजमेंट है, कैपिटल स्ट्रक्चर है। सेल्स ग्रोथ है 5.47 की, EBIT growth है 21.69 की और नेट डेट टू equity है 0.47 की, एक के अंदर ही है। वैल्यूएशन यहाँ पे वेरी एक्सपेंसिव दिखा रहा है नौ सौ इकतीस के रुपये के ऊपर। तो दोस्त अभी ये इतना सस्ता मिल भी नहीं सकता, इसके नीचे कि 900 के आसपास 52 वीक लो था, तो अपॉर्चुनिटी थी, जिन्होंने खरीदा होगा उनके लिए अच्छी बात है। पी रेशियो देखिए 22 पॉइंट हमने देख चुके हैं। आर ओ सी है ten point eight five percent, R O E S का ten point two three percent के। अब जनरली होता क्या है कि जैसे कि यहाँ पे चार्ट के हिसाब से जो इन्फॉर्मेशन दी गई है टेक्निकल, वो कह रहे हैं कि वेरी एक्सपेंसिव, तो लेकिन वेरी एक्सपेंसिव को मैं बता दूं होता क्या है कि जैसे मान लीजिए आप ट्रेन में सफ़र करते हैं, लोकल ट्रेन है, तो लोकल ट्रेन में क्या होता है उसमें लिखा होता है कि चौंसठ सीटें हैं बैठने के लिए, लेकिन कितने लोग घुस जाते हैं, हज़ारों लोग एक ही बोगी में। तो इस प्रकार से वो भी ट्रेन चलती है ना। तो ये कहने का तो ये सिर्फ इन्फॉर्मेशन है, लेकिन ये कोई इनका एक डिसीज़न नहीं है। और फाइनेंशियल ट्रेंड इस फ्लैट है। और रिटर्न हम दिखा लेते हैं आपको। देखिए 10 सालों में आपको 214 परसेंट का रिटर्न है, 5 सालों में 196 का है और 4 सालों में 219 का है और 3 इयर्स में 176 परसेंट का है और 2 सालों में 96 परसेंट का है, एक साल में 44 परसेंट का है, year till date 25 percent, six month thirty six, six month में 36 परसेंट ज़बरदस्त है और 3 मंथ्स में twelve point six six percent का, 1 मंथ में five point nine four percent का, 1 वीक में 1.53 का और 1 डे में 1.01 परसेंट का। तो देखिए जब भी आपने पैसा लगाया इस कंपनी में कभी डूबने के कोई गुंजाइश नहीं रही, आपको पैसा हमेशा रिटर्न बना के दिया है। और तो ऐसे दिग्गज कंपनियों में पैसा लगाने से ये होता है कि आपका पैसा कभी डूबता नहीं है और डाइवर्सिफाई कंपनी है और थोड़ा ही रिटर्न मिलेगा लेकिन आपको एक प्रकार का अच्छा रिटर्न मिलता रहेगा। लेकिन अभी जो आने वाला समय है, जिस प्रकार अगर ऑनलाइन में घुस गई जैसे अमेज़ॉन और फ्लिपकार्ट है, तो आने वाले भविष्य में इतनी बड़ी कंपनी, हालांकि ऑलरेडी इतनी बड़ी कंपनी है, तो भविष्य में हो सकता है कि आपको अच्छा रिटर्न मिल जाए। जिस हिसाब से इंडिया ग्रोथ हो रही है तो बने रहिए, अच्छी कंपनी है। मैं तो इस पर हंड्रेड परसेंट निवेश की सलाह देता हूँ। वो लोग करें जो मतलब एक अच्छी ग्रोथ चाहते हैं, अच्छा रिटर्न चाहते हैं। और शेयर होल्डिंग में यहाँ पे देखिए प्रमोटर्स के पास उन्होंने होल्डिंग इंक्रीज़ की हुई है, एक भी शेयर गिरवी नहीं है। म्यूचुअल फंड से 93 स्कीम्स ने पैसे लगाए हैं और ग्यारह सौ अट्ठानवे फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स ने पैसे लगाए हैं। <clears throat> Sorry.
और इंडिविजुअल्स हम आप जैसे खुदरा ग्राहक है eight point nine nine percent की। तो ज़बरदस्त कंपनी दोस्तों, आज मैंने इस कंपनी के बारे में बताया reliance industries की, लेकिन आपको मैंने फाइनेंशियल तो दिखाया नहीं है, ये दिखा देते हैं। अब यहाँ पे क्वार्टर के हम दिखा रहे हैं कि मार्च अठारह सॉरी दिसंबर अठारह से जो मार्च उन्नीस के जो क्वार्टर के रिजल्ट्स आए हैं क्यू फोर के, तो नेट सेल्स में यहाँ पे इनको <coughs> सॉरी सॉरी दस परसेंट की डाउन साइड है और ऑपरेटिंग प्रॉफिट में ढाई परसेंट के आसपास डाउन साइड है, लेकिन नेट प्रॉफिट में इनको वन परसेंट के आसपास इनको अपसाइड है, प्रॉफिट है, और मार्जिन भी इनको इस क्वार्टर में वन परसेंट अपसाइड है। लेकिन वहीं पे अगर हम एनुअल देख लें तो एनुअल में देखिए नेट सेल्स में मार्च अठारह से मार्च उन्नीस, हम्म, अच्छा फोर्टी फोर पॉइंट सेल्स में नेट सेल्स में यहाँ पे बढ़त थी, मार्जिन में थोड़ा सा प्रेशर था, लेकिन नेट प्रॉफिट में इनके nine point seven four percent की अपसाइड थी। तो ज़बरदस्त है, इनके रिजल्ट्स भी आए हैं। और तो चलिए दोस्तों, अभी आपको ज़रूर वीडियो पसंद आया होगा, आप बने रहिए हमारे साथ। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि आप कोई भी स्टॉक खरीदने या बेचने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र ज़रूर मशवरा कर लें। हमारा सिर्फ काम है कि इन्फॉर्मेशन देना। Thank you very much.